यहां पर हम बात करेंगे ESIC की तरफ से यानिकी Employees State Insurance Corporation की तरफ से JNK की Paramedical की पोस्टे जो है यहां पर आउट कर दिए हैं अगर आप candidate यह form apply करना चाहोगे आप हमें contact कर पाओगे 8082-874110 पर जो है WhatsApp message कीजिएगा हम आपका form जो है यह fill up करके देदेंगे अदर्वाइज आप CyberCraft जाके वो आपकी choice है हम force नहीं करते हैं वो आपकी choice है आप वहाँ जाके भी fill करा सकते हैं ठीक है अब बात करते हैं next ठीक है यहां पर देखिए ECG technician की post है junior radiographer, ot assistant, farmist, farmist, arveda, alopathic और radiographer की post हैं यहाँ पर general category में आप देख सकते हैं कितनी कितनी post है दी गई है और total post है ठीक है यहाँ पर बता दू SCST, ST में एक vacancy है, farmist में, OBC, EWS में कोई भी vacancy आपको देखने को नहीं मिल रही है यह आपको यहाँ पर बताया गया है ठीक है बाकी अगर कोई personal benchmark disability category को student है तो वो भी apply कर सकता है category A, B, C, D, E जिस तरह की आपको disability है वो यहाँ पर बताया गया है ठीक है अब next यहाँ पर बताया गया है आपको qualification आपकी बात की जाए यहाँ पर essential qualification क्या है तो ECG technician अगर कोई को बच्चा करना चाहता है इसमें apply तो 25,500 से 81,100 तक आपको pay level रहने वाला है 18 से 25 आपको age रहेगी और इसमें आपको 12 चाहिए science में और आपको 2 साल का diploma होना चाहिए ECG का ठीक है अब next बात करते हैं जूनियर रेडियोग्राफर की 21,000 से 70,000 तक आपको pay level रहने वाला है जिसमें 18 से 25 आपको रहने वाला है और इसमें 12 चाहिए science में और इसमें डिप्लमा होना चाहिए आपको पार रेडियोग्राफर का ठीक है अब next बात करते हैं OT असिस्टेंट की 21,000 से 70,000 तक salary रहने वाली है और 32 साल तक आपको age दी गई है और इसमें 12 with science आपका होना चाहिए और एक साल का experience OT में मांगा गया है ठीक है फार्मिस्ट अलोपैथिक की बात की जाए तो 30,000 से जो है रहने में 1000 तक आपको salary रहने वाली है 32 आपको age दी गई है और इसमें degree मांगी की है फार्मिस्ट में ठीक है नेक्स्ट है फार्मिस्टिक आरवेदिक जिसमें भी salary आप लेवल देख सकते हैं फिर उसके बाद age 18 से 25 एज दी गई है फिर bachelor in pharmacy होने डिगरी होनी चाहिए या फिर डिप्लामा होना चाहिए आरवेदिक डिगरी फार्मिस्टी का ठीक है नेक्स्ट पोस्ट आती है रेडियोग्राफर जिसमें salary भी लेवल सेम रहने वाला 18 से 25 सेम है फिर इसमें आपको 12 पास होनी चाहिए साइंस ट्रेम में और डिप्लामा या सैटिफिकेट होना चाहिए रेडियोग्राफर में और एक साल का experience भी होना चाहिए यह आपको यहा पास्टेट है और इंडिया से इस फॉर्म को कोई भी अपलाई कर सकता है फिलाल यह जियनके की है यहां पर आप देख सकते हैं आप कैंडिडेट को क्या करना है फोटोग्राफ बेजना है अपना signature left thumb impression और एक handwritten declaration होता है वो आपको बेजना है हम बताएंगे आपको handwritten declaration में आपको यह सब लिखना है आई आगे name of the candidate hereby declare all the information required तक जो है आपको return में लिखके बेजना है और left thumb impression भी बेजना है और signature आपको capital letter में नहीं चलेंगे सिर्फ आपको small letter में चलेगा ठीक है और यहां पर आप देख सकते हैं application registration और payment of fees यह सब आपको यहां पर देखने को मिलेग आगे बात करेंगे payment किस तरह से रहेगी for SCST OBC category को 250 है ठीक है for all other categories जो है वो 500 fees रहने वाली है ठीक है online form fill होगा यह आपको यहां पर बताया है हमने और exam का center भी आपको हमारे GNK में ही दिखेगा ठीक है जमू या सिन अगर कुछ इस तरह से आपको exam center होगा ठीक है बाकी आप आपको यह scheme of examination है यह आपको exam दिया गया है कि किस तरह से जो है कौन सा syllabus जो है यह देख सकते हैं professionally, knowledge, technical, 50 question आएंगे फिर general awareness, intelligence, arithmetic, ability, total आपको 100 question आएंगे 150 marks के ठीक है और 120 minutes आपको यहां पर दिया जाएगा ठीक है यह आपको PDF हम provide करेंगे टेलिग्राम पर टेलिग्राम का link description box में मिलेगा वहां पर जाके आप जो है इस PDF को read कर लीजेगा फिलाल के लिए इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे मिलते हैं को next video next update के साथ students बाई बाई टेक केर